Okay, welcome to Study Wala। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि RTMNU Nagpur University ने जो आप लोगों का बीई से B.TECH को नाम चेंज कर दिया है। मतलब एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप लोगों ने एडमिशन्स लिए हो अभी 2021 और 2022 की बैच में, अगर आप लोग को लग रहा है कि आप लोग बीई कर रहे हो, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, तो जितनी भी RTMNU से एफिलेटेड कॉलेजेस है या फिर ऑटोनॉमस कॉलेजेस है जो अंडर आती है RTMNU Nagpur University के, तो अब यहाँ पर कुछ चेंजेस आप लोग को देखने के मिलेंगे। तो वो चेंजेस क्या है इस वीडियो पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर सिंपली अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे इसके, अ, मेन वेबसाइट के ऊपर यहाँ पर लिखा है कि पासून बीई ते B.TECH मध्ये नामकरण बदलने। तो बहुत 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 ही यहाँ पर ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि यहाँ पे नाम हो गया है चेंज, तो नाम ही तो चेंज हुआ है, ठीक है, बीई से B.TECH हुआ है। तो यहाँ पर देखो डरना इसीलिए नहीं है या फिर आपको कंफ्यूजन इसीलिए नहीं लेना है या फिर आप लोग को ये नहीं सोचना है कि अभी हम लोग यहाँ से इंजीनियरिंग छोड़ के कोई और यूनिवर्सिटी में जाएंगे। आप लोग को मेन मुद्दे को समझना है। मुद्दा यही है कि यहाँ पर उन लोगों ने खुद ही लिख दिया है 2020-2021 पासून बीई ते B.TECH मध्ये नामकरण बदलने, नाम बदल रहे हैं। वो ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि आपके जो, अ, पढ़ने का तरीका है या फिर आप लोग को जो डिग्री मिलेंगी। और रही बात बीई और B.TECH की डिग्री में फ़र्क, तो उतना ज़्यादा ट-, फ़र्क होता नहीं है। रही बात आप लोगों की कैंपस की, तो वहाँ पर भी ऐसा कुछ कंसिडरेशन नहीं होता है कि बी को पहले वहाँ पे उन लोग ज़्यादा देंगे, वो फिर आप लोगों का जो B.TECH है उसको कम, या फिर B.TECH को ज़्यादा देंगे या फिर B.TECH को कम, ठीक है। तो इसको ये मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश कर दिया हूँ कि अगर आप लोग इस बैच में एडमिशन ले रहे हो, अ, कौन सी वाली, दो हज़ार, दो हज़ार बीस और इक्कीस, तो आप लोगों को जो बीई में एडमिशन लिए हो तो उसका जो नाम है बीई का वो B.TECH है। अदरवाइज अगर आप लोगों ने एडमिशन 2019, 2018, 2017 की बैच में लिए हो तो आप लोगों को जो डिग्री है, जिसमें मतलब एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप लोगों ने एडमिशन बीई में लिया हो तो आप लोग की जो डिग्री है वो बीई की ही मिलेंगी। तो इस मुद्दे को हम लोग पूरा समझते हैं by the help of officially notification. तो यहाँ पर सिंपली यहाँ पर लिखा हुआ है, आज का ही है ये नोटिफिकेशन, इसमें लिखा हुआ है सत्र 2020-2021 पासून बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, ठीक है, बीई या पदवीचे नाव बदलून बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी B.TECH असे नामांतरण करण्याबाबत। मतलब ये जो नोटिफिकेशन है, ये जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है RTMNU का, ये इसीलिए है कि जो आप लोग का बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग था उसका सिर्फ नाम चेंज कर रहे हैं। अभी हम लोग उसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। अधिसूचना सर्व संबंधित महाविद्यालयाचे प्राचार्य व विद्यार्थी यांना अधिसूचनेद्वारा सूचित करण्यात येत की विद्यापीठ द्वारा सत्र 2020-2021, मैंने आप लोग को पहले भी बताया कि 2020 और 2021, ठीक है, 19 वालों को नहीं, मतलब 19 वालों ने बी में एडमिशन लिए तो उनको जो डिग्री है वो बी ही की ही मिलेगी। पासून अभियांत्रिकी मतलब इंजीनियरिंग शाखेतील सर्व पदवी स्तरावरील अभ्यासक्रमा स्वरूप ॲक्टिव्हिटी बेस्ड लर्निंग, ठीक है, या तत्वावर करण्यात आले असल्याने विद्यापीठाच्या विज्ञा परिषदेने दिनांक इकतीस दो हजार इकतीस आठ दो हजार एक, दो हजार इकतीस सात दो हजार इक्कीस रोजी संपन्न झालेल्या तातडीच्या सभेत राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज सुरू असलेल्या सर्व संलग्न सत्याप्रा महाविद्यालय बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या अभ्यासक्रम सत्र 2020-2021 पासून बदलून बैचलर ऑफ, मतलब यही जो मैंने आप लोग को बताया हूँ कि जो बी की आप लोग को डिग्री मिलती थी एज ए इंजीनियरिंग में, फिर वो क्यों ना ऑटोनॉमस कॉलेजेस हो या फिर लिंक हो आप लोग के RTMNU से, जो आप लोग को बी की डिग्री मिलती थी, अब उसका सिर्फ नाम चेंज करके आप लोगों को B.TECH मतलब बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी की डिग्री दी जाएंगी, ऐसे नामांतरण करने निर्णय लिए है इन लोगों ने। यहाँ पर एक पैराग्राफ में आप लोग को ये समझ में आया है कि 2020 और 2021 में आप लोग का जो बी की अगर आप लोग एडमिशन ले रहे हो तो बी के जगह आप लोग को जो डिग्री में आप लोगों का नाम लिखा रहेगा वो बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी लिखा रहेगा। अब सेकंड पैराग्राफ में क्या बोलता है, त्या अनुषंगाने सर्व संबंधितांना सूचित करण्यात येत की सत्र 2020-2021 आणि त्यानंतर विद्यापीठ ओके संचालित महाविद्यालय ज्या विद्यार्थीने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या प्रथम वर्षात नियमित विद्यार्थी म्हणून प्रवेश, मतलब जो मैंने आप लोग को बताया कि अगर आप लोगों ने 2020 और 2021 के पहले अगर आप बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी में एडमिशन लिए हैं तो या पद्धती समाज येथील उत्तीर्ण झाल्यानंतर बैचलर ऑफ टेक्नॉलॉजी म्हणून पदवी प्राप्त करण्यास पात्र ठरतील यांनी सर्व संबंधित विद्यार्थी या प्राचार्यांना नोंद घ्यावी। जो मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश किया वही यहाँ पर डिस्कस किया है। तो अब यहाँ पर बहुत सारे जो बड़े-बड़े क्वेश्चन है वो आते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन क्यों किए, तो मैं आप लोग को बता दूं ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। अब देखो ये जो यूनिवर्सिटी है, है ये टॉप यूनिवर्सिटी, लेकिन इसके ऊपर भी बहुत सारी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ है, ठीक है ना। तो वो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ को देखकर या समझकर या चीज़ों को, ऐसा तो नहीं है कि यूनिवर्सिटी पहली बार कर रही है, ये चीज़ें कई बार कई जगह हो रही होंगी या होती होंगी या करना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे तो सीधा सिंपली यहाँ पर अगर साधारण भाषा की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ इतना ही लिखा है, नाम बदलून बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी असे नामांतरण करण्याबाबत। इसका मतलब यही है कि सिर्फ नाम ही चेंज किया। अब इसमें आप लोगों को दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग सोच रहे हो कि हम लोग अब दूसरी, अ, इंज-, दूसरी वे-, दूसरी यूनिवर्सिटी से अब अपनी बैचलर ऑफ, अ, इंजीनियरिंग की डिग्री करेंगे, तो ऐसा कुछ भी आप लोग को सोचना समझना नहीं है। क्वेश्चन अगर, अगर आ रहे हैं दिमाग में तो कमेंट में बताना है। और यहाँ पे कितना कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। अगर इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी ने जो 500 से ज़्यादा कॉलेजेस को कंडक्ट कर रही है, कोई डिसीजन ली है, तो सोच समझकर बड़े-बड़े टीचर्स, बड़े-बड़े बड़े बड़े यहाँ पे प्रोफेसर लोगों की जो डिस्कशन होते हैं वो सब हुआ होगा। तो इसमें आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं डरना है। अगर आप लोग को बीई से बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी की डिग्री मिल रही है तो आपके साथ सभी स्टूडेंट्स को मिल रही है। तो भी अगर कोई क्वेश्चन है तो आप लोग डायरेक्टली हमसे पूछ सकते हो, अगर हम लोग ट्राई करेंगे आप लोग के क्वेश्चंस को बता सके। रही बात प्रमोशन की, तो अगर आप लोग हायर मैथमेटिक्स की वीडियो देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हो। अगर आप लोग हमसे ज्वाइन करना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सभी चीज़ों की लिंक मिल जाएंगी, आप वहां से हमसे ज्वाइन कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो हम लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए गुड बाय।